महराश्टर के नासिक जीले में स्थित लासल गाव एशिया की सबसे बड़ी प्याज मंडी है यहां की तर्च पर अब येवला मंडी में अमवस्य के दिन भी प्याजी खरीद होगी येवला मार्किट समीती ने भी अंध विश्वास की माननेता को अब किनारिक कर दिया है खादे एवं आपूर्ती और उपभोकता संडक्षन मंत्री छगन भुजबल ने नए साल के दिन लासल गाव के बाद येवला में अमवस्य के दिन प्याज की निलामी बंद करने की प्रमपरा को तोड़ने का आदेश दिया था जिसके बाद येवला मंडी समीती के प्रशासक के इस आदेश को शीगरता से लागू करने का फैसला किया जिसके बाद 70 साल में पहली बार येवला क्रिशी उपजमंडी समीती के परिसर में सोमवार को प्याज की निलामी शुरू हुई थी प्याज उतपाद को ने भी इस फैसले का स्वागत किया है किसानों के हित में केंद सरकार की ओर से राज्य सरकार के नियंतर्ण में प्रतियक राज्य में बाजार समीतियों का गठन किया गया है येवला क्रिशी उपजमंडी समीती की स्थापना 1952 में हुई थी और 1955 में इसने काम करना शुरू कर दिया था तब से लेकर आज तक सतर साल से एक परंपरा का पालन किया जा रहा है जिसके तहत अमावसिया के दिन खरीद नहीं होती थी मंतरी छगन बुझपल के आदेश पर अब अमल हो गया है सुमवार को पोला और श्रावन मास की अमावसिया थी इसी परंपरा को तोड़ते वे अमावसिया के दिन येवला बाजार समीती के प्रांगण में प्याज की निलामी शुरू होई किसानों ने अपने धाईसो वहानों से पांच हजार क्विंटल प्याज लाकर मंडी में बिखरी करी प्याज का अधिकतम बजार मुले 1617 रूपे क्विंटल और नियुन्तम भाग 500 रुपे रहा वहीं आसत भाग 1400 रुपे क्विंटल दर्च किया गया था प्याज की लासलगाफ मार्किट कमीटी की स्थापना एक अप्रेर 1947 को आजादी से पहले की अवधी में हुई थी तब से 75 साल से एक परंपरा का पालन किया जा रहा था यानि हर महीने अमावस्य के दोरान प्याज और अनाच की निलामी नहीं होती थी लेकिन पिछने जून के महीने में अमावस्य के दिन भी निलामी शुरू कर दी गई